राम राम दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे छोटे पौधों में जो दीमक का अटैक होता है, दीमक से जो पौधे मर जाते हैं, आप उनको किस प्रकार बचाएं, किस प्रकार अपने पौधों की देखभाल करें। नर्सरी तैयार करते समय भी यदि आप किसी भी प्रकार की नर्सरी तैयार कर रहे हो, जैसे मौसमी है, संतरा है, नींबू है, पपीता है या फिर मिर्च टमाटर, किसी भी प्रकार की जो नर्सरी आप लगा रहे हो तो उसमें जो दीमक का अटैक होता है, यानी जो दीमक से आपकी नर्सरी पूर्णतः खराब हो जाती है, तो आप उसको किस प्रकार बचाएं, यही जानकारी इस वीडियो के माध्यम से हम आपको देने वाले हैं। तो आप वीडियो पर अंत तक बने रहें, वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिलेगी। आप बाग में यानी आप उन्हें बगीचा लगा रखा है तो उससे आप अपने बगीचे को दीमक से किस प्रकार बचाएं। ये हमारा पौधा है, ये आलू बुखारे का पौधा है और ये ग्राफ्टेड पौधा है। इसको लगाए हुए हमें एक साल व्यतीत हो चुका है और जैसा कि जानकारी में बताया जा रहा है, जो दीमक का अटैक ज़्यादा देखने को मिलती है वह चिकनी मिट्टी होती है, जो दानेदार चिकनी मिट्टी होती है जिन एरियो में, वहाँ पर दीमक का जो असर है वो बहुत ज़्यादा देखा जाता है। तो इसके उपाय के लिए आप समय-समय पर जो रासायनिक कीटनाशक यानी जो दवाइयों का उपयोग अपने बगीचे पर करते रहें। और जड़ में जो ये सबसे ज़्यादा अटैक आपके पौधों पर करती है जड़ में, उसके बाद जो इसके परिणाम ऊपर को दिखाई देने लग जाएंगे। जैसा कि दीमक आपके पौधे में लग गई है तो पौधे की जो पत्तियां पीली पड़ने लग जाएंगी, जो पौधे में फल आ रहे हैं वह फल भी झड़ने लग जाएंगे। इसका मतलब आपके पौधे में दीमक लग गई है। यदि आपने टेरिस पर या गार्डनिंग में जो पॉट में पौधे लगाए हुए हैं उनको भी आप दीमक से बचा सकते हैं। उसके लिए आपको सबसे पहले लेना होगा रीजेंट। बायर कंपनी का या किसी और कंपनी का आप रीजेंट ले सकते हैं। रीजेंट दो प्रकार का आता है, एक दानेदार रीजेंट आता है, एक लिक्विड रीजेंट आता है। तो आप दानेदार भी ले सकते हैं, लेकिन जो बेहतर परिणाम देता है वह लिक्विड रीजेंट देता है। लेकिन ये जो खरपत वो ये रासायनिक दवाई है बहुत ही ज़्यादा जहरीली है। तो आप जब इसका प्रयोग करें तो आप हाथों पर मास्क पहन लें, दस्ताने लगा लें, मुंह पर मास्क लगा लें और बच्चे बच्चों की पहुंच से इस दवाई को दूर रखें। उसके बाद आप पानी में मिलाकर इसको अपने पौधे में डालिए, यानी आप सिंचाई तब कर रहे हो तब उसकी मात्रा पौधे में डालिए, तो जो आपका पौधा है आगामी तीन से चार महीने तक जो दीमक से सुरक्षित रहेगा। आप तीन से चार महीने बाद फिर इसको डालते रहिए, यानी आप साल में कम से कम तीन या चार बार अपने पौधे में, अपने बगीचों में रीजेंट का उपयोग कर सकते हैं। यदि आप बात करें दानेदार रीजेंट की, तो आपको दानेदार रीजेंट की मात्रा हर महीने या महीने से डेढ़ महीने में उसका उपयोग करना होगा। दूसरा आता है जो फोरेट आता है बहुत ही तेज़ उसमें जो स्मेल आती है, तो आप उसका भी प्रयोग कर सकते हो, वह भी दीमक को पूर्णतः समाप्त कर देगा। जैसा कि आप वीडियो के माध्यम से देख पा रहे हो, ये छोटे पौधे जो पोट में लगाए हुए हैं, ये हमारी नर्सरी है। इसमें जो दीमक का खतरा रहता है तो आप इसमें जब सिंचाई करें या फिर आप ऊपर से जो दानेदार रिजेंट या फोरेट का भी प्रयोग कर सकते हैं। यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे किसान व खेती-बाड़ी संबंधित नए नए वीडियो की अपडेट आप तक पहुंचती रहें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर अवश्य करें। धन्यवाद दोस्तों।